हेलो दोस्तों, good evening all of you. कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आपका फिर से द creative nursing academy के यूट्यूब क्लासेस में। आज हम एक और 80-20 से रिलेटेड अपडेट लेकर आए हैं। आज आपको पता है कि सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल में जो कि कैट है, उसका, उसकी प्रिंसिपल बेंच दिल्ली के अंदर सुनवाई हुई थी केस के ऊपर, और हमारे एडवोकेट ने बेरोजगार साथियों का पक्ष लगातार दो घंटे तक कैट के सामने रखा। मतलब कैट के सामने एडवोकेट ने हमारा पक्ष रखा कि 80-20 क्यों बंद करना चाहिए, ठीक है। और 29 तारीख को कैट ने दोबारा बुलाया है। तो यह हरीश कालजा जी का मैसेज है हम सबके लिए। मैं आपको अब उसकी जो पीडीएफ की कॉपी है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, ये डेयरी नंबर 3176, इससे आप कैट की वेबसाइट पे जाकर देख सकते हैं। आज प्रोसीडिंग डेट थी और नेक्स्ट जो लिस्टिंग डेट है वो 26 तारीख है, ठीक है। उसके अलावा जो है 80-20 आवश्यक रूप से हटना चाहिए। ज़रूर हमारा, हमारे पक्ष में कोई ना कोई निर्णय आने वाला होगा, इसलिए जो है डेट से डेट आगे बढ़ती जा रही है। और आशा करते हैं हम और आप सभी भी ऐसा उम्मीद रखें कि हमारे पक्ष में ही फैसला है, क्योंकि 80-20 मैं कितनी बार कह चुका हूँ, पहले भी मैंने एक दो वीडियो में इसके बारे में बोला है, लेकिन मैं बार बार कह सकता हूँ कि 80-20 गलत है। जो बेरोज़गार हमारे साथी हैं उनके लिए गलत है। नर्सिंग जो एक बहुत अच्छा प्रोफेशन है, उसके अंदर पक्षपात होना जो कभी हुआ नहीं है, वैसा पक्षपात होना बिल्कुल भी जायज़ नहीं है और बिल्कुल भी एक्सेप्टेबल नहीं है। उसको कोई भी एक्सेप्ट नहीं करेगा और लाखों बच्चों का, हज़ारों बच्चों का भविष्य खतरे में है। इसलिए साथियों, हम सबको साथ रहना है, इसके ख़िलाफ़ हमें आवाज़ उठाते रहनी है, जिससे कि आवाज़ सरकार के कानों तक पहुँचे और जो है जल्द से जल्द जो है हमारा 80-20 हट जाए और वापस से जो पहले पहले की तरह भर्तियाँ होती थी, पहले की तरह nursing officer हम बनते थे, उस तरह से वापस हम बन पाए। और साथियों, 80-20 जो है वो एक बहुत ही बड़ा मुद्दा है हमारे लिए, हम सब बेरोज़गार साथियों के लिए, और हमें इसके ख़िलाफ़ जो है लड़ना पड़ेगा। तब तक लड़ना पड़ेगा कि जब तक इसको वापस से हटा लिया नहीं जाए। और हम सबको एकजुट रहना होगा। किसी के भी बहकावे में आकर ऐसा नहीं करे, कोई ऐसा नहीं सोचे कि मैं तो इंटेलिजेंट हूँ, मेरा तो 20% में भी हो जाएगा। इसका मतलब आप इंटेलिजेंट हो तो आपके साथियों का क्या होगा, और हो सकता है आपका भी ना हो। इंटेलिजेंट तो बहुत सारे लोग हैं, ठीक है। बहुत बार कॉलेज का जो टॉपर होता है वो भी एम्स में पास नहीं कर पाता। तो अपने उस इंटेलिजेंसी से इस चीज़ को कंपेयर ना करें। 80-20 बहुत ही गलत चीज़ है, कहीं पे ऐसा मैंने कहीं आज तक देखा नहीं है, ना आपने कहीं देखा होगा। तो मैं आशा करता हूँ कि हम सब जो है 80-20 के खिलाफ लड़ेंगे और ज़रूर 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 रूप से हम इस केस को जीतेंगे और 80-20 वापस हटेगा, मतलब जो पहले अच्छे दिन जो है ना वो आएंगे। ठीक है, मोदी जी का नारा था अच्छे दिन आएंगे, लेकिन वो हमारे लिए तो बहुत बुरे दिन ले आए हैं। तो ठीक है, देखते हैं अब क्या होता है, उनतीस तारीख का वेट करते हैं। देखिए आप दो दिन और, लेकिन इसके साथ साथ जो है बहुत अच्छी बात है हम विरोध कर रहे हैं, लेकिन पढ़ाई भी आपको जारी रखनी है। ठीक है, 80-20 से 80-20 हट जाएगा उसके बाद भी तो हमें एग्ज़ाम देना ही पड़ेगा ना, तो स्टडी इज़ ऑल्सो इम्पोर्टेंट. अभी जो है बहुत सारे बच्चों ने norcet पास किया है, ठीक है, और बहुत बहुत बधाई उनको। ठीक है, तो इस तरह से अब हम आगे बढ़ेंगे और पढ़ाई हमें कंटिन्यू रखनी है, क्योंकि पढ़ाई का कोई अल्टरनेटिव नहीं है। 80-20 एक दिन तो हट ही जाएगा और एक दिन हटा उस दिन से हम पढ़ाई करना शुरू करेंगे, मैं लड़कों के लिए बोल रहा हूँ, उस दिन से हम पढ़ाई करना शुरू करेंगे तो फिर हम बाकियों से पीछे रह जाएंगे। इसलिए हमें विरोध भी करना है और विरोध के साथ साथ हमें पढ़ाई को भी छोड़ना नहीं है, क्योंकि अगर हमने पढ़ाई छोड़ दी तो फिर 80-20 हट भी जाएगा, तो फिर हम बहुत सारे बच्चों से पीछे रह जाएंगे। तो study is also an important part, hard work has no alternative, यानी कि हार्डवर्क का कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है, इसलिए आप ऑप्शन देखे भी नहीं और अच्छे से पढ़ाई करें। और बाकी जो विरोध है वो हो ही रहा है, एम्स की सारी यूनियन सारी चीज़ें इसके अगेंस्ट है ही सही, और केस भी चल ही रहा है, देखते हैं अब इसका क्या होता है। ओके साथियों, बहुत बहुत धन्यवाद आपका वीडियो देखने के लिए। आपके दोस्तों के साथ शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much, have a great day.